इसमें आपको एक साइड जो है कुछ इस प्रकार से आपको तीन पॉइंट देखने को मिलेंगे। तो बीच वाला हमारा ये कॉमन बोल सकते हो जो जीएनडी होगा, यहाँ पे जीएनडी होगा, उसका भी कनेक्शन मैं आपको करके दिखाऊँगा। तो यहाँ पे ये ग्राउंड में चला जाएगा और ये दोनों जो पॉइंट है साइड वाला, ये दोनों हमारा चला जाएगा कहाँ, फीडबैक में। फीडबैक मिलेगा कहाँ से, जो ये हमारा आउटपुट वाला जो ई मीटर है, यहाँ से एक वायर आएगा और इसमें कनेक्ट हो जाएगा, एक वायर यहाँ से आएगा, इसमें कनेक्ट हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, ये जो हमारा फीडबैक के लिए ये दोनों वायर आ रहा है, ये दोनों वायर कहाँ चला जाएगा, इस ट्रांसफार्मर के इनपुट पे, जहाँ पे हमारा फीडबैक इनपुट होता है। तो यहाँ पे देखिए ये जो हमारा दोनों वायर आ रहा है, जैसे एक फीडबैक यहाँ से आ रहा है, एक फीडबैक यहाँ से आ रहा है, तो इसको क्या करेंगे, इसको इसमें दे देंगे और इसको इसमें दे देंगे। और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि ये वाला इसी में होना चाहिए और ये वाला इसी में होना चाहिए, इसको आपस में आप बदल भी सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जो सामने सामने आ रहा है उसको मैं कनेक्शन यहाँ पे कर देता हूँ। और दोस्तों यहाँ पे मैंने सभी वायर को मैंने पतला वायर से मैंने कनेक्शन किया है। अगर आप अच्छे से इसका वायरिंग करते हो तो आप थोड़ा मोटा वायर यूज करें। यहाँ पर मैंने आपको सिर्फ प्रैक्टिकल के लिए मैंने पतला वायर को लगाकर यहाँ पे दिखाया है, लेकिन ये पतला वायर से काम चलने वाला नहीं है इस एम्पलीफायर का, इसमें मोटा वायर यूज करें। तो देखिए ये जो फीडबैक वायर है हमारा इस प्रकार से आ जाता है। इसमें एक और वायर हमारा ऐड होगा जो होगा ग्राउंड का। तो यहाँ पे ये दोनों पिन जो है आपस में शॉर्ट होता है, यहाँ पे इस प्रकार से लगा देना है। एक वायर जो ग्राउंड में जाएगा और ये वायर कहाँ चला जाएगा, ये ट्रांजिस्टर पे कहीं कनेक्ट नहीं होगा। एक बात का ध्यान रखें, ये जो आउटपुट ट्रांसफार्मर से जो ग्राउंड वाला वायर आएगा, जो यहाँ पे आएगा, यहाँ पे ये वाला, ये ट्रांजिस्टर से इसको कोई लेना देना नहीं है, इसको डायरेक्ट बोर्ड पे लगा देना है। कहाँ पे, जहाँ पे मैंने ग्राउंड लिखा हुआ है, यहाँ पे भी लगा सकते हो, यहाँ पे भी लगा सकते हो, ये वाला ग्राउंड, ये सभी सेम ग्राउंड है, तो मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो ये आउटपुट ट्रांसफार्मर है, इसका फीडबैक एक, एक यहाँ पे है, फीडबैक ये दो यहाँ पे है, और ये जो कॉमन वाला वायर है जो ग्राउंड होता है ये डायरेक्ट चला जाएगा ग्राउंड में, ठीक है। ग्राउंड यहाँ पे दो पॉइंट है तो दोनों सेम ग्राउंड है। अब यहाँ, यहाँ दोनों में से कहीं भी कर सकते हो। इसमें अब मैं ऑडियो इनपुट के लिए मैं यहाँ पे सिग्नल दूंगा। ये जो हमारा दो पॉइंट आ रहा है तो नीचे वाला ग्राउंड होगा और ये मेन इनपुट होगा। तो आइए इसका कनेक्शन मैं कर लेता हूँ। तो इसका जो मैं कनेक्शन करूंगा दोस्तों, बेस टेबल बोर्ड से देने वाला हूँ, जो ये इस प्रकार के हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है डायरेक्ट अगर ऑडियो इनपुट भी आप दे सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे इसलिए दूंगा क्योंकि यहाँ पे बेस टेबल भी इसमें यूज हो जाएगा। तो सिंपली यहाँ पे जो ऑडियो आउटपुट होगा, यहाँ पे जैसे ऑडियो पैनल है, यहाँ पे मैंने लगा दिया है, और इसमें एक वायर हमारा हटा हुआ है और इसमें हमें सिंगल चैनल का ही ज़रूरत है, तो यहाँ से ये दोनों वायर जाएगा और यहाँ पे ऑडियो इनपुट हो जाएगा।
यहाँ से आउटपुट होगा और यहाँ पे सप्लाई मैंने इसको बारह ज़ीरो बारह ट्रांसफार्मर से दिया है। और दोस्तों आप चाहते हो कि यहाँ पे आप डायरेक्ट जो है इस पिन के थ्रू चलाना, जैसे यहाँ पे देखिए इस पिन के थ्रू, तो आप इसको भी डायरेक्ट यहाँ पे दे सकते हो। जैसे ग्राउंड वाले को अलग कर लेना है, लेफ्ट राइट को एक साथ जोड़कर यहाँ पे इनपुट कर देना है। और पोटेंशियोमीटर का कनेक्शन किस प्रकार से होगा आपने डायग्राम में देख लिया है, वहाँ पे आप कर सकते हो। तो इनपुट यहाँ पे मैंने सिंपली दे दिया है, इसमें ज़्यादा समझने वाली बात नहीं, आप अपने हिसाब से दे सकते हो कि इसमें पोटेंशियोमीटर लगाना है या नहीं लगाना है, डायरेक्ट मोबाइल से देना है या पैनल से देना है, तो यहाँ पे आप ऐसे कर सकते हो। तो इसको मैं थोड़ा साइड अप कर लेता हूँ और इसके लिए मैं पावर सप्लाई बनाता हूँ। तो मैंने आपको शुरू में दिखाया था कि मेरे पास ये बाईस जीरो बाईस चार एम्पियर का ये ट्रांसफार्मर है और इसमें आप 28 वोल्ट 10 एम्पियर का ट्रांसफार्मर यूज करें, जो इसके सेट में आता है, जो प्रॉपर एम्पलीफायर बनता है इसका अढ़ाई सौ वाट का, तो वहाँ पे यूज करें। मेरे पास ये बाईस जीरो बाईस है तो मैं इसको यूज में लेने वाला हूँ। इसके लिए मैं पावर सप्लाई किस प्रकार से बनाऊंगा, तो मैं डुअल सप्लाई को यहाँ पे सिंगल सप्लाई बनाने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये जो छः एम्पियर वाले डायोड होते हैं उसको सिल्वर वाला जो दोनों पॉइंट है एक साथ कनेक्ट कर लेना है इस प्रकार से। मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए यहाँ पे इस प्रकार से कनेक्ट कर लेना है, यहाँ पे इस प्रकार से कनेक्ट कर लेना है। और इस दोनों में ये जो हमारा जीरो वाला वायर है इसको छोड़ देना है और ये जो दोनों हमारा वायर आता है जो बाईस है और बाईस है, तो इस दोनों को यहाँ पे कनेक्ट कर देना है। ये जो दोनों हमारा पॉइंट आ रहा है रेक्टिफायर का, तो यहाँ पे इसको लगा देना है। तो यहाँ पे देखिए ये जो हमारा 22 और 22 यहाँ पे जो वायर आता है उसको डायोड में इस प्रकार से लगा देना है और ये हमारा जीरो वाला अभी खाली रहेगा। तो इस प्रकार से आपको कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए मैं तिरसठ वोल्ट सैंतालीस सौ यू एफ का ये दो कैपेसिटर यूज कर रहा हूँ ताकि वोल्ट अच्छा यहाँ पे तैयार कर सके। तो इसको क्या है कि आपको पैरेलल में लगाना है, जैसे ये प्लस है और ये माइनस है तो इसका प्लस प्लस के साथ और माइनस माइनस के साथ, यहाँ पे सीरीज में नहीं करना है क्योंकि मैं यहाँ पे सिंगल सप्लाई बना रहा हूँ। तो इस दोनों कैपेसिटर का प्लस प्लस और माइनस माइनस एक साथ मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लूंगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे ये दोनों कैपेसिटर का ये प्लस वाला पॉइंट है और माइनस वाला पॉइंट और माइनस वाला पॉइंट दोनों आपस में मैंने एक साथ जोड़ दिया, तो ये हमारा दोनों पैरेलल में हो गया, ठीक है। तो देखिए ये जो हमारा डायोड का जो पिन है जो दोनों सिरा से एक सिरा में जाता है, ये चला जाएगा प्लस वाले में। प्लस वाले में मैं यहाँ पे कनेक्शन कर देता हूँ और जो यहाँ पे हमारा जीरो वाला वायर है उसको माइनस में कनेक्शन कर देना है।
तो इस प्रकार से लगा देना है। बहुत लोग बोलेंगे कि ऐसे करने में हमारा जो है एम्पलीफायर से हमिंग आएगा, तो ऐसा नहीं दोस्तों, बड़े बड़े एम्पलीफायर में भी ऐसा ब्रिज रेक्टिफायर जो है बनाया रहता है। और दोस्तों मैंने यहाँ पे इसको इसलिए बनाकर दिखाया है, मैं डायरेक्ट जो है इसको ना दिखा के डायरेक्ट मैं आपको बोलता हूँ तीस से छत्तीस वोल्ट दस एम्पियर का पावर सप्लाई आपको देना है। लेकिन मैंने यहाँ पे पावर सप्लाई का कनेक्शन इसलिए मैंने दिखा दिया है कि बहुत लोग के पास वैसा ट्रांसफार्मर नहीं होगा, छोटा ट्रांसफार्मर ये अवेलेबल हो जाता है, जैसे बाईस जीरो बाईस चार से पाँच एम्पियर, चाहे वो चौबीस जीरो चौबीस क्यों ना हो, तो इस प्रकार से जो है बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दो वायर निकाल लेता हूँ जो नेगेटिव और पॉजिटिव होगा। तो इसमें आपको मोटा सा वायर यूज करना है, मैं बार बार कह रहा हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे आपको प्रैक्टिकल चेक करके दिखा रहा हूँ, इसलिए मैं पतला वायर ही यूज करता हूँ। अगर आपको ये से यूज करना है तो मोटा वायर यूज करें हर जगह, क्योंकि ये ज़्यादा पावर का होता है, इसीलिए आप मोटा वायर यूज करें, अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। तो यहाँ पर मैं पावर सप्लाई के लिए वायर यूज कर लेता हूँ। यहाँ से मैं दो वायर निकाल लेता हूँ माइनस प्लस के लिए जो इस बोर्ड में जाएगा। तो यहाँ पे ये पावर सप्लाई हमारा बनकर तैयार हो चुका है और ये बाईस जीरो बाईस ट्रांसफार्मर से मैंने पावर सप्लाई बनाया है। और मैं आपको यहाँ पे पावर सप्लाई को चेक करके दिखाता हूँ कि यहाँ पे हमारा पावर सप्लाई कितना तैयार हो रहा है। दोस्तों मैंने इस ट्रांसफार्मर मैंने सप्लाई दे दिया है और मैं आपको पहले एसी वोल्ट चेक करके दिखा देता हूँ कि यहाँ पे मैंने कितना सप्लाई दे रखा है। यहाँ पे मैंने ये एसी को मापने के लिए मैं जीरो को यहाँ पे रख लेता हूँ प्रॉप्स को, और देखिए ये वाला हमारा लगभग बाईस और ये बाईस आ रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से बाईस जीरो बाईस हमारा आ रहा है। और इसको डीसी में देखिए यहाँ पे हमारा जो है डीसी कितना बना रहा है, ये जो वायर हमारा यहाँ पे आएगा उसमें लगभग जो है यहाँ पे देखिए, ठीक है, जो 40 वोल्ट के पास में है। यहाँ पे अभी ओपन कंडीशन में है, इसीलिए 40 वोल्ट यहाँ पे बता रहा है। जब ये ड्राइवर बोर्ड के साथ ये कनेक्ट होगा तो ये हमारा ऑटोमेटिक जो है चार पाँच वोल्ट ड्रॉप हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे तिरसठ वोल्ट का कैपेसिटर लगा हुआ है तो ये अपने आप में बूस्ट कर देता है, इसीलिए यहाँ पे देखिए 40 वोल्ट के आसपास में आ रहा है। जब मैं यहाँ पे इसके साथ कनेक्शन करूंगा उसके बाद मैं आपको वोल्ट चेक करके दिखाऊंगा तो पैंतीस छत्तीस वोल्ट के आसपास में चला जाएगा, ये वोल्ट ड्रॉप हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे सप्लाई कट कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों इसका कनेक्शन जो है कहाँ पे करना है मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे ये जो हमारा ड्राइवर बोर्ड है, तो जहाँ पे ये प्लस है और जहाँ पे ये ग्राउंड है वहाँ पे आपको करना है। प्लस को प्लस वाले के साथ और ग्राउंड को ग्राउंड के साथ। आप चाहे तो ये वाला प्लस जो है इस ट्रांजिस्टर के बीच वाले में भी कर सकते हैं। तो ग्राउंड का वायर हमारा थोड़ा दूरी हो जाता है, इसलिए मैंने दोनों को एक साथ मैंने यहाँ पे कनेक्शन करना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने जो प्लस है तो प्लस वाले के साथ मैंने कनेक्शन कर दिया है और जो ग्राउंड है ग्राउंड के साथ मैंने कनेक्शन कर दिया है और ये वाला प्लस इसमें आ जाएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब मैं इसमें पावर सप्लाई दूंगा और ये लोड पड़ेगा इस पर तो ये बोल्ट ड्रॉप हो जाएगा। तो आइए मैं यहाँ पे जो है इसको अब चेक करता हूँ। अब इस पे मैं स्पीकर को लगाऊँगा, जो स्पीकर दोनों बॉक्स मेरे साइड में है। और यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि ये जो हमारा आउटपुट ट्रांसफार्मर है, इसमें आपको मोटा वायर देखने को मिलेगा और पतला वायर देखने को मिलेगा। यहाँ पे ये तीन वायर मोटा है और ये तीन पतला है, तो ये तीनों अलग है और ये तीनों अलग है। इसका बाइंडिंग जो है, जैसे यहाँ पे बाइंडिंग स्टार्ट हुआ यहाँ पे आया, और यहाँ से स्टार्ट हुआ तो यहाँ पे आया, ये इसके साथ नहीं है, ये तीनों एक साथ है और ये तीनों एक साथ है। तो जहाँ पे मोटा वायर है ये स्पीकर के लिए होगा, ये कॉमन है, ये चार ओम है और ये आठ ओम है। किसी किसी में कॉमन यहाँ पे होता है, चार इधर होता है, आठ इधर होता है। जब इस ट्रांसफार्मर को परचेस करेंगे तो यहाँ पे आपको डिटेल्स लिखा हुआ मिल जाएगा, इस पे था लेकिन हट गया है। और यहाँ पे देखिए ये सत्तर वोल्ट और सौ वोल्ट, ये हमारा यूनिट चलाने के लिए जो हॉर्न होता है उसको चलाने के लिए यहाँ पे होता है। तो मोटा वाला वायर हमेशा स्पीकर के लिए होता है, पतला वायर हमेशा यूनिट के लिए होता है। तो ये आप ध्यान रखें। कॉमन यहाँ से ले लूँगा और आठ ओम यहाँ पे लगा दूंगा, क्योंकि मैं यहाँ पे दो स्पीकर को सीरीज में कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं इसको कनेक्शन कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे ये दोनों स्पीकर का वायर है, तो जो ब्लैक वाला होगा उसको मैं कॉमन पे लगा लेता हूँ, प्लस वाले को एट ओम पे लगा लेता हूँ। और उस पर मैंने स्पीकर को कनेक्ट कर दिया है। तो फाइनली मैं यहाँ पे पावर सप्लाई देने जा रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने पावर सप्लाई दे दिया है और यहाँ पे एलईडी ब्लिंक हमारा कर रहा है। ये यहाँ पे बीटी कार्ड में यहाँ पे किसी भी प्रकार का एलईडी नहीं लगा हुआ है। और आइए मैं यहाँ पे जो है आपको चेक करके दिखा देता हूँ।
Line Line in.
तो यहाँ पे आवाज़ क्लियर नहीं लग रहा है मुझे, तो यहाँ पे मैं वोल्ट आपको चेक करके दिखा देता हूँ, क्योंकि वाइसिंग वोल्ट यहाँ पे चेक करना होगा। तो देखिए मल-, मल्टीमीटर से पहले वोल्ट को चेक करता हूँ कि हमें कितना वोल्ट मिल रहा है। यहाँ पे वाइसिंग वोल्ट का भी ध्यान रखना होता है, अगर वहाँ पे नहीं मिलेगा तो आवाज़ हमारा आएगा ही नहीं और नहीं तो क्लियर नहीं आएगा। तो इसमें मैंने सप्लाई दे दिया है और यहाँ पे आपने देखा कि मोड को चेंज करते हैं
Line in.
तो यहाँ पे ऐसा लगता है जैसे फटा-फटा साउंड आ रहा है। तो मैं यहाँ पे पहले वोल्ट चेक कर लेता हूँ कि वोल्ट हमारा कितना मिल रहा है यहाँ पे। तो देखिए ग्राउंड जो हमारा इसका बॉडी हो जाता है। और यहाँ पे देखिए मैं इसके बीच वाले वायर जो है यहाँ पे देखिए लगभग तीस वोल्ट पे हमारा आ गया। जब मैंने पावर सप्लाई को सिर्फ चेक करके दिखाया था तो वहाँ पे कितना चालीस वोल्ट के आसपास आ रहा था, लेकिन अभी क्या है कि यहाँ पे वोल्ट हमारा जो ड्रॉप होके कितना वोल्ट बना रहा है, देखिए तीस वोल्ट आ रहा है।
और यहाँ पे देखिए आउटपुट में इसका जो तीसरा नंबर पिन होता है, यहाँ से हमारा सिर्फ 18 वोल्ट आएगा। देखिए 18 वोल्ट आ रहा है यहाँ से, तो यहाँ से 18 वोल्ट आप ले सकते हो। इसके बाद बाइसिंग वोल्ट चेक करने के लिए आपको यहाँ पे जो है 20 वोल्ट पे पॉइंट कर लेना है और एक को ग्राउंड पे रखना है। और यहाँ पे जो बेस वाला पॉइंट होता है, जो हमारा येलो कलर है, उस पर देखना है कि कितना है। देखिए यहाँ पे हमारा पॉइंट टू है, जबकि यहाँ पे पॉइंट टू नहीं होना चाहिए। यहाँ पे वाइसिंग वोल्ट मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ ताकि आप लोग अच्छे से समझ सके कि किस प्रकार से वाइसिंग वोल्ट होता है। मैं यहाँ पे मल्टीमीटर को इसको ऐड कर लेता हूँ ताकि आपको चेक करके दिखा देता हूँ। इसको ग्राउंड के साथ मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ। इसको मैं यहाँ पे किसी एक पे लगा देता हूँ, जो बेस है, बेस का पिन, चाहे इस सेक्शन से ले लीजिए या इस सेक्शन से ले लीजिए, ठीक है। यहाँ पे कितना बना रहा है, पॉइंट टू। और यहाँ पे एक प्रीसेट लगा हुआ है, आपने देखा होगा जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था, एक प्रीसेट लगा हुआ है। उसको जब आप रोटेट करेंगे तो यहाँ पे वाइसिंग वोल्ट हमारा बढ़ेगा। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, देखिए वोल्ट हमारा बढ़ रहा है। इसको कहाँ तक देखिए, अब हमारा सिग्नल भी मिलना स्टार्ट हो गया है। आप देख रहे हैं कि इसमें हमिंग जैसा आ रहा है, ठीक है। पॉइंट फाइव वोल्ट रखना है यहाँ पे, छः भी चल सकता है, इतना पे करके छोड़ देना इसको, यहाँ पे छोड़ देना है। अब मैं यहाँ पे मोड को चेंज करता हूँ तो फिर आवाज़ कैसा आएगा।
Line in.
अब हमारा यहाँ पे जो है आवाज़ बहुत ही क्लियर आ रहा है। तो आइए इसमें मैं सॉन्ग को प्ले करता हूँ। यहाँ पे बाइसिंग वोल्ट मैंने चेक कर लिया है, ये पॉइंट फाइव आ गया है। उसके बाद मैं यहाँ पे सॉन्ग को प्ले करता हूँ। दोस्तों यहाँ पे ब्लूटूथ मेरे मोबाइल से कनेक्टेड है, तो आइए यहाँ पे मैं सॉन्ग को प्ले करता हूँ। मैंने सॉन्ग को प्ले कर दिया है। ये बेस का है और ये मिड है, ये ट्रेबल है। देखिए ट्रेबल भी कम है और बेस भी कम है। ये बेस है। यहाँ पे बहुत अच्छा से काम कर रहा है। दोस्तों मैं यहाँ पे हिंदी सॉन्ग नहीं बजा पाऊंगा क्योंकि कॉपीराइट बहुत ही जल्द आ जाते हैं, इसीलिए मैं एनसीएस म्यूजिक से ही आपको यहाँ पे प्ले करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए मैं दूसरा एनसीएस म्यूजिक मैंने प्ले कर रखा है।
तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि ये जो हमारा पी एम्पलीफायर है काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है और यहाँ पे मैंने आपको सॉन्ग प्ले करके दिखाया। तो यहाँ पे बेस, ट्रेबल और मिड रेंज काफ़ी अच्छा से प्रोवाइड कर रहा है। हो सकता है कि रिकॉर्डिंग के दौरान जो है आपको माइक में साउंड अच्छा से ना दे पा रहा हो, वो अलग बात है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि जो साउंड है दोस्तों बहुत ही अच्छा क्लियर बना रहा है, जो अढ़ाई सौ वाट पी एम्पलीफायर में जैसा होता है वैसा बना रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने घर पे पी एम्पलीफायर बना सकते हैं। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।